नमस्कार, स्वागत है Galaxy Teacher's Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जहां हम अध्यापकीय परीक्षा से होने वाले संबंधित जितने भी आपके एग्ज़ाम होते हैं उसमें Hindi विषय की बात करते हैं। और इस समय आपको अगस्त में होने वाले CTET के एग्ज़ाम को लेकर हम बात कर रहे हैं और आपको विगत वर्षों में आ चुके प्रश्न पत्रों को हल भी करा रहे हैं। अभी तक हमने 5 जनवरी 2022 तक के प्रश्न पत्रों की बात की कर ली है और 5 जनवरी में आए हुए जो शिक्षण शास्त्र का द्वितीय भाग है, अर्थात जो आपका भाग दो प्रश्न संख्या 16 से 30 का भाग होता है, उसकी चर्चा करने वाले हैं। और उद्देश्य आप जानते हैं क्या है हमारा, कि आप अगस्त में जब परीक्षा देने जाएं तो आपको समस्त प्रश्नों के उत्तर स्वाभाविक रूप से देना आ जाए। हमारा प्रयास यही है कि आप अधिक से अधिक की बात ना हो कि अधिकतम का मतलब जितने 30 प्रश्न है उसका उत्तर दे सकें। तो आज वही फिर से दोहराओ कि आपको सिद्धांत, सिद्धांतकार, सिद्धांतकारों के दिए गए मुख्य बातें, उनके अधिगम के तरीके क्या मानते हैं वो, बच्चों में क्या सबसे ज़रूरी है, वो अर्जन भाषा के रूप में कैसा होना चाहिए, वो द्वितीय संप्रेषण के रूप में, वो प्रथम संप्रेषण के रूप में बहुभाषावाद क्या है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति क्या है, बच्चों में विकार कौन-कौन से हैं, आदि ऐसे प्रश्न हैं जो आपको याद रखने हैं। याद का मतलब याद रटना नहीं है, कंठस्थ करना है। कंठस्थ का मतलब समझ के साथ, जिससे कोई भी प्रश्न घुमा के पूछा गया हो आप उसका उत्तर दे सकें। तो सीधे आते हैं अपने आज 5 जनवरी 2022 के पूछे गए जो द्वितीय भाग होता है भाषा शिक्षण शास्त्र, उसकी हम बात करने वाले हैं। चलिए देखते हैं सबसे पहले उसका पहला प्रश्न, जो प्रश्न संख्या पहला अर्थात सोलहवां, क्योंकि भाग दो है ये। देखते हैं प्रश्न क्या है कि मातृभाषा आधारित बहुभाषावाद क्या है। पहला ऑप्शन दिया है, करें कि अब जो भाषा को लेके बात की जाती है उसमें से बहुभाषावाद आप किसे कहेंगे, किसे मानेंगे कि यह बहुभाषावाद का उदाहरण है, इसमें से वो कौन सा विकल्प सही होगा। आपके सामने जो विकल्पों के रूप में है, पहला विकल्प है कि किसी भी विद्यालयी शिक्षा मातृभाषा में आरंभ करना और बाद में अनेक भाषाओं से जोड़ना। अब ये संभव है कि ये प्रश्न का उत्तर सही है, लेकिन फिर भी हम सारे विकल्पों पे ध्यान देंगे, पढ़ेंगे, उसके बाद देखेंगे कौन सा सही और कौन सा गलत। दूसरा आपका विकल्प है कि किसी विद्यालयी शिक्षा मातृभाषा में आरंभ करना और बाद में अंग्रेजी माध्यम के रूप में ले लेना। आप जानते हैं कि जब भी हम भाषा की बात करते हैं तो स्पेसिफिक भाषा नहीं, त्रिभाषा सूत्र की बात की गई और बाद में उसको बहुभाषावाद के नाम से 2005 में उसकी संस्तुति की गई। तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं होगा, तो उसको आप इरेज कर सकते हैं। तीसरा है माध्यम के रूप में मातृभाषा में सीखना और अंग्रेजी को एक भाषा के रूप में सीखना, ये वाला ऑप्शन भी सही नहीं होगा, ये विकल्प भी सही नहीं होगा। फिर है डी, विद्यालयी शिक्षा के प्राथमिक वर्षों के दौरान जहां तक संभव हो अधिक से अधिक भाषाएं सीखना, ये बिल्कुल ही विकल्प सही नहीं होगा। बच्चा छोटा है और अधिक से अधिक भाषाओं को नहीं सीख सकता है, तो ये तीन विकल्प हमारे गलत हैं। हमारा पहला विकल्प कि किसी भी विद्यालयी शिक्षा में शुरुआत करनी है किससे, बच्चे की मातृभाषा से, और उसके बाद उसको हमें जोड़ना है अन्य भाषाओं के साथ, जोड़ते चले जाना है। तो हमारा सही विकल्प क्या होगा, सही उत्तर का प्रश्न संख्या सोलहवें का सही उत्तर है आपका ए वाला ऑप्शन सही। देखते हैं दूसरा प्रश्न क्या पूछा गया था आपसे। ओके, प्रश्न संख्या सत्रह पूछा गया है, कक्षा पांच की एक अध्यापक पांच या छह शब्दों वाले पांच वाक्यों का श्रुतलेख, जिसको कई कुछ बच्चे इमला भी कहते होंगे, उसी को हम श्रुतलेख भी कहते हैं, कि पांच या छह शब्दों वाले पांच वाक्यों का श्रुतलेख करवाती हैं। वह दो बार वाक्य पढ़ती हैं और शिक्षार्थियों को ध्यानपूर्वक सुनने के लिए कहती हैं और बोले गए वाक्यों को लिखने के लिए कहती हैं। यहाँ पर अध्यापक श्रवण के किस उपागम का प्रयोग करना चाहती हैं। अब ध्यान देना किस बात का है कि वो दो बार वाक्य पढ़ रही हैं। पहले पांच वाक्यों का श्रुतलेख करवाया गया, श्रुतलेख का मतलब सुन के लिखना, इमला जिसको बोला जाता है। उसके बाद वो दो बार पढ़ती भी हैं, फिर विद्यार्थियों को ध्यानपूर्वक सुनने के लिए कहती हैं और फिर उन्हीं वाक्यों को लिखने के लिए कहती हैं। अब ये श्रवण के किस उपागम की बात करता है। अब पहला दिया है शीर्ष पाद उपागम, टॉप टू डाउन, ठीक है ना। दूसरा है संप्रेषणात्मक उपागम, तीसरा है ऊर्ध्वगामी उपागम, बॉटम अप, बॉटम से अप की तरफ, और फिर है डी श्रुतलेख उपागम। अगर शिक्षक कुछ बोलती हैं और बच्चे लिखते हैं तब तो वो श्रुतलेख उपागम होता। कोई चीज बच्चों को बच्चों को बता रही है तो संप्रेषण संप्रेषणात्मक उपागम होता। लेकिन यहाँ पे क्या है कि पहले पांच छह वाक्यों को लिखवाती हैं श्रुतलेख के द्वारा, फिर स्वयं पढ़ती हैं, फिर बच्चों को ध्यानपूर्वक सुनने के लिए कहती हैं, फिर लिखने को देती हैं। अब आपको बताना है कि इसमें सही उत्तर क्या होगा। आप जानते हैं जो इसमें शीर्ष पाद उपागम की बात जब हम करते हैं तो आप जानते हैं जब टॉप डाउन अप्रोच की बात होती है तो इसमें क्या होता है, ये अप्रोच जो है पारंपरिक है और बच्चे इसे तरीके से सीख नहीं पाते हैं। लेकिन जब हम ऊर्ध्वगामी उपागम की, जब बॉटम अप की बात करते हैं तो ये आपका आधुनिक एल्गोरिदम इसको अप्रोच बोलते हैं, जिसमें बच्चे को सीखने की क्षमता बहुत बेहतर तरीके से, इसको डिजाइन बोलते हैं, एल्गोरिदम डिजाइन का बोलते हैं।
तो ये पारंपरिक है और ये क्या है आपका आधुनिक है, जिसमें बच्चा सही से सीख सकता है। अब आपने देखा कि यहाँ पे क्या किया गया, बच्चों को पहले शब्दों से, ध्वनियों से, वाक्यांशों से जोड़ा गया। हम सबसे पहले बच्चों को वर्णमाला पढ़ाते हैं, ध्वनि पढ़ाते हैं, फिर शब्द पढ़ाते हैं, फिर शब्दांश पढ़ाते हैं, फिर वाक्यांश पढ़ाते हैं, फिर वाक्य पढ़ाते हैं। तो बच्चों को हम धीरे धीरे क्या करते हैं, बॉटम टू अप ले आते हैं। तो शिक्षिका यहाँ पे क्या करना चाहती है, वो भी जो उपागम प्रयुक्त कर रही है वो आपका है ऊर्ध्वगामी उपागम, जिसमें बच्चा बॉटम टू अप की तरफ जाता है। और सीखने के लिए ये चूंकि ऊपर से नीचे से बच्चा ऊपर की तरफ जा रहा है तो क्या हो रहा है, इसका अप्रोच जो है वो बहुत सकारात्मक है और ये अवधारणा बच्चों के सीखने की क्षमता में बहुत उत्तरोत्तर वृद्धि करती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, एक अध्यापक अपनी कक्षा में विभिन्न समूहों के दस शब्दों का एक समूह देती हैं। वह ऐसे शब्द ढूंढने के लिए कहती है जो शब्द में समानता, शब्द से समानता रखते हों और नया शब्द बनाने के लिए उनके आगे उपसर्ग या प्रत्यय जोड़ सकते हैं। करें कि इनको हम क्या कहेंगे, ये आखिर में होता क्या है। आप जब पढ़ते हैं वर्ण, शब्द, शब्दांश, वाक्यांश और वाक्य, फिर उसके बाद अनुच्छेद, उसके बाद फिर अवतरण, उसके बाद फिर एक पूरी विधा होती है। तो अब आप जानते हैं कि जब हम शब्दों के जाल को बुनते हैं, शब्दों का एक जाल होता है उसको हम बुनते हैं और जिसमें वर्तनी से लेके हर एक समय पे एक थीम जुड़ी होती है, जो थीम विषयक होता है उसमें जुड़ा होता है या संबंध होता है, जो व्याकरणिक कोटियों से बना होता है, उसको लेके हम क्या करते हैं, उसके लिए एक संरचना प्रदान करते हैं। और हर भाषा का अपना क्या होता है, भाषा का प्रयोग होता है, उसके प्रयोग में शब्दों का प्रयोग होता है, वर्णों का प्रयोग होता है, वाक्यों का प्रयोग होता है। ऐसे ही हमारी भाषा का भी है। तो कह रहे हैं कि इसको हम क्या कहेंगे, क्या ये शब्द जाल होगा? बिल्कुल नहीं, ये शब्द जाल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे पूरा जो संरचना है दिखाया गया है। तो इसको हम थीम विषयक भी नहीं कहेंगे, शब्द भी नहीं कहेंगे, विन्यास कहेंगे। विन्यास क्या होता है, जब वाक्यों को नियमों के तहत हम व्यक्त कर रहे हैं, हम नियमों सिद्धांतों की बात कर रहे हैं, तो उसको हम विन्यास कहते हैं। विन्यास मतलब पूरे नियमों के आधार पे उसको बताना। तो ये विन्यास हो जाएगा आपका सही उत्तर। अठारहवें प्रश्न का आपका सही उत्तर सी हो जाएगा कि हम इसके द्वारा किसी विषय के नियम सिद्धांत प्रक्रियाओं से जो वाक्य बन रहे हैं उसके पूरे वाक्य विन्यास, या इसी को हम वाक्य विज्ञान भी कहते हैं, सिंटैक्स भी कहते हैं, इसी को सिंटैक्स भी कहा जाता है, उसी को हम विन्यास कहते हैं। ठीक है, तो सही उत्तर आपका सिंटैक्स अर्थात विन्यास या वाक्य विन्यास को भी कहो, सही उत्तर वही हो जाएगा।
इसके बाद है बोली से क्या तात्पर्य है। पहला ऑप्शन दिया गया है किसी एक क्षेत्र या सामाजिक समूह की वाचन विशेषता, बी किसी एक क्षेत्र विशेष के लोगों द्वारा लेखन के लिए इस्तेमाल की जा रही भाषा, सी किसी कार्य विशेष से संबंध रखने वाले लोगों की वाचन विशेषता, और डी सत्ताधारी लोगों द्वारा इस्तेमाल की जा रही भाषा। बोली, बोली के बारे में पूछा गया है कि बोली क्या है। तो आप जानते हैं किसी विशेष क्षेत्र में विशेष जो जन लोग हैं, जन के द्वारा प्रस्तुत की जा रही या बोलने वाली भाषा को हम बोली कहते हैं, जो बोली जाए, जहाँ पे लेखन की बात ना हो। बहुत ज़रूरी है कि उसमें लेखन की प्रामाणिक सामग्री मिलती ही हो, लेकिन वो वाचन में हो। तो बाकी देखिए ऑप्शन विकल्प में क्या दिया हुआ है कि क्षेत्र विशेष के लोगों द्वारा लेखन, तो ये बिल्कुल नहीं होगा। फिर है कि लोगों के किसी कार्य विशेष से संबंध रखने वाले, बिल्कुल नहीं, जन की भाषा है तो ये भी नहीं होगा, और सत्ताधारी लोगों की भाषा तो बिल्कुल भी नहीं होगी। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर क्या है कि किसी एक क्षेत्र या सामाजिक समूह के बोली जो उनके वाचन की विशेषता को दिखाती है, तो हमारे वाचन विशेषता के द्वारा वो समूह को सामूहिकता दिखा रहे हैं, उसको हम बोली कहते हैं। बीसवां प्रश्न देखिए, एक अध्यापक कक्षा में समूह कार्य, जोड़ों में कार्य और रोल प्ले करवाती हैं और आकलन के लिए शिक्षार्थियों का अवलोकन करती हैं। आकलन संबंधी इस गतिविधि को क्या कहेंगे? अब कर क्या रही हैं? जब प्रश्नों के आप इस रूप में देखते हैं तो सबसे जरूरी है कि प्रश्न की प्रकृति को पहचाना जाए कि प्रश्न क्या कह रहा है। एक अध्यापक कक्षा में समूह कार्य, जोड़ों में कार्य और रोल प्ले करवाने के लिए शिक्षार्थियों का अवलोकन कर रही हैं। अब जब अवलोकन किया जाएगा तो बच्चों के नियमित सीखने की प्रक्रिया को ध्यान रखेंगे, उनके गतिविधियों को ध्यान रखेंगे, उनके ध्यानपूर्वक आकलन में हम क्या करेंगे। अब चूंकि वहाँ पे जो चीज़ें सबसे ज़रूरी हैं कि इन आकलन की गतिविधियों में बच्चे पे क्या-क्या ध्यान दिया गया, क्या वो वाचन है, क्या वो कक्षा कक्ष है, संरचनात्मक है या संकल्पनात्मक आकलन है, वो किस आकलन में आएगा जो इस प्रश्न का सही उत्तर दे। तो आप जानते हैं कि पूरी, चूंकि आकलन बच्चों के हर चीज के लिए समूह कार्य है, जोड़ों में कार्य है, रोल प्ले, और इसको देखने के लिए जिसको प्रयोग में लाएंगी वो क्या होता है, जब स्वयं बच्चा उसका पृष्ठ पोषण करता है उन चीज़ों का, वो पता लगाने के लिए शिक्षण में सुधार भी हम कर सकते हैं। तो वो संरचना आपकी वाचलन, वाचन आकलन में नहीं, कक्षा कक्ष में नहीं, संकलनात्मक बल्कि संरचनात्मक रूप से वो बात आपकी आती है। क्योंकि हम इसमें क्या करते हैं, बच्चों के समस्त जो वो चीज़ें हैं जिससे हम ये देखें कि शिक्षण में और कहाँ पे क्या करने की ज़रूरत है, वो तभी संभव होगा जब उसमें हम बच्चों को समूह में कार्य करने के लिए, जोड़ों में कार्य करने के लिए या इसमें रोल प्ले को हम उसमें शामिल करेंगे। तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा, प्रश्न का सही उत्तर 20 का सी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या 21।
एक अध्यापक कक्षा में वस्तुओं के ऊपर वस्तु का नाम, शिक्षार्थी की भाषाओं, अंग्रेजी तथा शिक्षार्थियों द्वारा जानी गई अन्य भाषाओं में लिखती हैं। यहाँ अध्यापक क्या करने की कोशिश कर रही हैं? देखिए पहला क्या है, शिक्षार्थियों को वर्णमाला के अक्षरों से परिचित करवा रही हैं। अगर वो वर्णमाला के अक्षरों से परिचित कराती तो यहाँ पे आप देखो ना, वर्णमाला का मतलब एकदम प्रारंभिक साक्षरता है, लेकिन यहाँ पे बात किसकी की गई है, कक्षा कौन सी है स्पष्ट नहीं है, लेकिन वस्तु के ऊपर वस्तु का नाम लिख रहे हैं, इसका मतलब बच्चा उन शब्दों को पढ़ सकता है। तो अब वो पढ़ सकता है और उसमें क्या है, विद्यार्थी की भाषा उससे भी जोड़ रहे हैं, अंग्रेजी में भी लिख रहे हैं और उसकी मातृभाषा में। तो बच्चा क्या कर रहा है, कौशलों में, चारों कौशलों से वो अपने आप को कौशलों में वो सिद्धहस्त हुआ है। अब उसका ये जो रूप है वो किस तरह अधिगम में आगे बढ़ेगा उसकी बात हो रही है। तो पहला वाला विकल्प सही नहीं होगा क्योंकि प्रारंभिक शिक्षार्थ की बात कर रहा है। दूसरा है शिक्षार्थियों में भाषा संबंधी जागरूकता पैदा कर रही हैं, ये ऑप्शन भी सही नहीं होगा। जागरूक तो कर रही हैं लेकिन यहाँ पे अन्य कई भाषाओं को जोड़ने का मंतव्य कुछ और भी हो सकता है, तो ये वाला उत्तर नहीं होगा। फिर है शिक्षार्थियों में लिपि संबंधी जागरूकता की समझ विकसित कर रही हैं, लेकिन एक साथ बहुभाषिकता आ रही है, इसलिए ये भी विकल्प सही नहीं होगा। आखिर में देखते हैं कि कक्षा में भाषा समृद्ध परिवेश, आप जानते हैं बहुभाषिकता का उद्देश्य भी यही है कि कक्षा में बच्चों के लिए समृद्ध भाषिक परिवेश की संरचना की जाए। तो आपका सही विकल्प क्या हो जाएगा कि जो शिक्षक ये कर रहे हैं वो करना क्या चाहते हैं, ये प्रयास है कि बच्चे को परिवेश मिले, उपयुक्त परिवेश जिसमें वो बहुभाषिकता को कर सके, वो ट्रांसलैंग्वेजिंग को भी सीख सके, वो अपने बहुभाषावाद के सिद्धांत में अपने आप को सफल पाए। ठीक है, तो इक्कीसवें प्रश्न का सही उत्तर आपका हो जाएगा डी। बाईसवां प्रश्न, अब देखिए दूसरा प्रश्न आ गया आपके भाषांतरण से, वहां भी बहुभाषिकता से ही जुड़ा हुआ था, लेकिन प्रश्न घुमा के पूछा जा सकता है। आपको अपने सिद्धांतों के जो मूल रूप हैं उन्हें ध्यान रखना है कि हम सिद्धांत को समझते रहेंगे और समझ के हर प्रश्न का उत्तर देंगे। अब कहा गया भाषांतरण, एक भाषा से दूसरी भाषा में जाने को हम करते कहते हैं भाषांतरण या ट्रांसलैंग्वेजिंग, जहाँ पे एक एक स्विच करके, एक लैंग्वेज को स्विच करके सीधे हम दूसरी भाषा में, जैसे लैंग्वेज भाषा। अब हम क्या करें, भाषांतरण ट्रांसलैंग्वेजिंग, एक भाषा से दूसरे भाषा के शब्दों तक पहुंच रहे हैं। तो पूछा गया कि यहाँ पे जो भाषांतरण है, जो ट्रांसलैंग्वेजिंग है, वो है क्या? पहला विकल्प आपके सामने, भाषा की कक्षा में अनेक भाषाओं से शिक्षण। दूसरा, किसी विषय वस्तु के शिक्षण अधिगम के लिए एक भाषा के बाद दूसरी भाषा का प्रयोग, एक भाषा के बाद दूसरी भाषा का प्रयोग। सी है, कक्षा में शिक्षा अधिगम और बोलने के लिए अनेक भाषाओं का इस्तेमाल करना। और डी है, सभी विषय वस्तुओं और साथ ही साथ भाषाओं को एक ही भाषा में पढ़ाना। तो आपको पता है कि ये विकल्प तो बिल्कुल ही सही नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे कहा गया कि साथ ही साथ भाषाओं को एक भाषा में पढ़ाना। अगर एक ही भाषा में पढ़ाना होगा तो वो बहुभाषिकता के जो मूल रूप है उस संरचना में ही नहीं आएगा। तो आपका ये उत्तर तो बिल्कुल भी नहीं होगा। मैं हर बार कहती हूँ कि विकल्पों में जो प्रश्न का विकल्प बिल्कुल नहीं हो सकता है, पहले उसको इरेज करिए, पहले उसको हटा दीजिए, उसको आप पेंसिल से या कैसे भी कि ये तो विकल्प नहीं है। तो विकल्पों की संख्या जब कम हो जाएगी तो आपके प्रश्न के उत्तर के सही होने की गुंजाइश बढ़ जाती है। अब देखिए, चूंकि भाषांतरण की बात की जा रही है तो जानते हैं आप कि जब हम भाषांतरण करते हैं तो सबसे पहले शब्दों में इस भाषा में ये शब्द है, दूसरी भाषा में ये है, फिर हम तुलना भी करते हैं बच्चों के सामने, और क्या करते हैं हम बहुत बच्चों को उसके लचीलेपन की ये कब कहाँ से इसमें से इसमें ये, इसमें से इसमें ये। इस संस्कृत में हमने सीखा कि पाली, पाली से प्राकृत, प्राकृत से अपभ्रंश, फिर वो Hindi बन जाती है। तो हम तत्सम और तद्भव देखते हैं, वो भी क्या है, एक भाषा से दूसरी भाषा में आना। चूंकि वो भाषा का रूप आपकी ही लिपि से संबंधित है तो वो उसमें बहुभाषिकता में आ भी सकता है और नहीं भी। लेकिन जब Hindi से अंग्रेजी में जाएंगे, संस्कृत से अंग्रेजी में जाएंगे, तो ये क्या होगा, आपका भाषांतरण हो जाता है। तो इसमें क्या होता है कि संप्रेषण के साथ साथ संवर्धन भी होता है बच्चों के कौशल का, और बच्चा दोनों भाषाओं में, तीनों भाषाओं में व्यवहार करना सीख जाता है, और उसकी भाषा क्या होती है, समृद्ध भी होती है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ पे जब हम ये कर रहे हैं तो कक्षा की शिक्षा में क्या करेंगे, न तो अनेक भाषाओं की न विषय वस्तु, बल्कि कक्षा में शिक्षा अधिगम और बोलने के लिए अनेक भाषाओं का इस्तेमाल। जैसे मैंने अभी कहा, अब संस्कृत में कोई शब्द हो, उस शब्द को हम कहें दुग्ध, अब दुग्ध क्या हो गया, संस्कृत का शब्द। हमने कहा दूध होता है, Hindi में कह दिया, और मिल्क कह दिया हमने बच्चों से कि ये मिल्क बोलते हैं आंग्ल भाषा में। हो सकता है कोई और भाषा हो बच्चों को जो भी आप सिखा सकते हैं। इससे क्या हो रहा है, बच्चों का जो संप्रेषण है, जो उसका संवर्धन है, वो विषय वस्तु को लेके और आगे बढ़ रहा है। तो भाषांतरण इसीलिए होता है, और ये क्या करता है, अनेक भाषाओं का प्रयोग। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या तेईस पे आते हैं सीधे।
कि किसी पाठ्य सामग्री की प्रामाणिकता का क्या तात्पर्य है। जब हम किसी भी बात करते हैं कि प्रामाणिक है कि नहीं पठन सामग्री, तो इससे क्या तात्पर्य होता है, ये क्या स्पष्ट करती है, ये आपसे प्रश्न पूछा गया है। तो चूंकि पाठ्य सामग्री की प्रामाणिकता की बात की जा रही है तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है, जब भी कोई पाठ्य सामग्री किसी भी जगह पे उपलब्ध है तो प्रामाणिकता आपके संदर्भ में क्या लगता है कि वो सही विकल्प हो सकता है, क्योंकि प्रामाणिक तो आप नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक स्कूल, एक विद्यालय, एक शिक्षक और एक शिक्षार्थी के लिए क्या है प्रामाणिकता, ये प्रश्न पूछा गया है। पहला कि शिक्षार्थियों के स्तर को ध्यान में रखते हुए पाठ्य पुस्तक के लेखकों द्वारा विकसित आपकी सामग्री। फिर है मूलतः किसी एक संदर्भ विशेष से उपजी सामग्री जिसमें भाषा सहज रूप से प्रयुक्त हो, और सी भाषा में अधिकार रखने वालों द्वारा विकसित पाठ्य सामग्री, और डी पाठ्य पुस्तक के लेखकों द्वारा दूसरी भाषाओं में अनुवाद। आपको सही उत्तर देना है कि क्या यहाँ पे इनमें से सही उत्तर क्या होगा। क्या विद्यार्थियों के स्तर को लेके ध्यान रखते हैं या हमेशा प्लस वन की अवधारणा दी जाती है। आप जानते हैं कि ये जो प्लस वन की अवधारणा है कि बच्चे को जितना आता है उससे एक ऊपर, तो ये पहला वाला ऑप्शन सही नहीं होगा। सी भी नहीं होगा क्योंकि किसी विकसित ऐसे व्यक्ति जो भाषा पे अधिकार रखता हो वो पाठ्यक्रम की बात, वहां पे पाठ्यपुस्तक की बात नहीं होती है। यहाँ प्रामाणिकता क्या होगा कि संदर्भ विशेष में उपजी सामग्री जिसमें भाषा सहज रूप से प्रयुक्त हो वो पाठ्य सामग्री के लिए उपयुक्त होती है, वही प्रामाणिक होती है। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा, क्योंकि हम बच्चे के स्तर को ध्यान में रखते हुए नहीं बनाते हैं बल्कि बच्चे के स्तर से प्लस वन करके बात की जाती है। तो यहाँ पे आपके प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी। चौबीसवें प्रश्न पे आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा उपागम शिक्षार्थियों को अच्छा लेख लिखने के विभिन्न चरणों को समझने का अवसर देगा। अब यहाँ पे लेखन कौशल की बात की गई है। कहा गया कि कौन सा उपागम शिक्षार्थियों को अच्छा लेख लिखने के विभिन्न चरणों को समझने का अवसर देगा, वो कौन सा तरीका होगा जिससे बच्चे लेखन में कौश-, उनका कौशल बढ़ सकता है। पहला ऑप्शन वर्णनात्मक लेखन, बी लेखन का प्रक्रिया उपागम, सी लेखन का उत्पाद उपागम और डी संस्थात्मक लेखन। इसमें से कौन सा विकल्प सही है? आप जानते हैं कि जब हम बात करते हैं लेखन प्रक्रिया के उपागम के स्वतंत्र, स्वतंत्र रूप के बाद में लेखन कौशल की, तो उसमें पूर्व लेखन होता है, उसमें प्रारूपण होता है और संशोधन होता है। तीन चीजें होती हैं, ठीक है ना। अब उन तीन चीजों को ध्यान रखते हुए इसमें से क्या है जो समझने का अवसर देगा। तो आप देखिए, चूंकि ये प्रक्रिया में आपका पूर्व लेखन, प्रारूपण और संशोधन की स्थिति आती है और उसमें हम क्या करते हैं, पूरे प्रक्रिया को, तो वो क्या दिखाता है, प्रक्रिया को दिखाता है। तो हमारा सही उत्तर उस प्रक्रिया के उपागम में लेखन का प्रक्रिया उपागम हो जाएगा। श्रवण का होगा तो श्रवण का हो जाएगा, वाचन का होगा तो वाचन का हो जाएगा और पठन का होगा तो पाठन का हो जाएगा। हमें हमेशा इस हिसाब से प्रश्नों का उत्तर देना है। आते हैं नेक्स्ट प्रश्न 25वां कि व्याकरण सीखने से क्या आशय है। प्रश्न पूछा गया कि आखिर ये व्याकरण सीखने से क्या आशय है, इसका उत्तर क्या समझा जाए। पहला विकल्प व्याकरण के नियम सीखना, बी सर्वप्रथम नियम सीखना और बाद में उसका प्रयोग करना, सी अर्थ के संदर्भ में प्रयोग करना सीखना और डी किसी भी भाषा के लिखित और बोले जाने वाले स्वरूप में गलतियां निकालना। कौन सा सही होगा? आप जानते हैं कि जब भी हम संदर्भ व्याकरण की बात करते हैं तो उसके शैक्षिक निहितार्थ होते हैं। शैक्षिक निहितार्थ मतलब व्याकरण के संदर्भ में पाठ क्यों रखे गए हैं, उसका क्या, व्याकरण की क्या भूमिका होने वाली है। आप जानते हैं व्याकरण करता क्या है, आपके स्मरण शक्ति को और अशुद्धता को दूर करने का प्रयास व्याकरण के द्वारा होता है। आपके व्याकरण के द्वारा भाषा का हम शुद्ध रूप प्रयोग करते हैं, वर्तनी की अशुद्धियां या आदि कुछ नहीं होती हैं, वाक्य रचना के नियम आ जाते हैं और सही शब्दों का चुनाव करने की शक्ति आती है। तो जाहिर सी बात है ये सब बातें कब देती हैं हमें समझ, जब अर्थ के संदर्भ में हम व्याकरण का प्रयोग करने लगते हैं। तो देखते हैं क्या ऐसा कोई ऑप्शन दिया है, विकल्प दिया है। तो जब व्याकरण के फायदे ये होते हैं तो व्याकरण आपको अर्थ के संदर्भ में शब्दों के प्रयोग करने की शक्ति देती है। तो यहाँ पे व्याकरण का आशय जो आपके शिक्षण के लिए है उसमें से जो सही ऑप्शन है वो सिर्फ नियम सीखने का मतलब नहीं है, सर्वप्रथम नियम सीखने का अर्थ नहीं है, बल्कि अर्थ के संदर्भ में प्रयोग करना और सीखना हो जाता है। आप लोग जो व्याकरण सीखते हैं वो किस लिए, कि आपके शब्द के चुनाव बेहतर हो, जो आपके भाषा के वाचन में सहयोगी हो, लेखन में अशुद्धता ना हो और साथ ही साथ अर्थ के संदर्भ में उनका सही प्रयोग कर सकें। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सी, 25वें प्रश्न का व्याकरण सीखने से आशय का। देखते हैं 26वां प्रश्न कि त्रुटियों से क्या अभिप्राय है, त्रुटियों से क्या अभिप्राय है, ये आपसे प्रश्न पूछा गया है। देखते हैं पहला कि त्रुटियां सीखने का संकेतक हैं, बी त्रुटियां भाषा अधिगम को बाधित करती हैं और सी त्रुटियों में उसी समय संशोधन कर देना चाहिए और डी त्रुटियों की पहचान कर उनको करने से बचना चाहिए। अब सही उत्तर पूछा गया है कि त्रुटियों से क्या, शिक्षण में त्रुटियों के होने का क्या अभिप्राय, त्रुटि किससे होगी? अगर आपसे कोई प्रश्न गलत हो रहा है तो क्यों होगा, या कोई भी चीज आप जब सीखने जाते हैं गलत होने की गुंजाइश कब होगी? हम जब प्रयोग करते हैं तो प्रयोग गलत कब होता है, जब हम करते हैं। इसका मतलब हम सीखने के रास्ते पे आगे बढ़ रहे हैं, अधिगम हमारा हो रहा है। तो ये जो त्रुटियाँ हैं ये संकेत देती हैं कि सीखना, अधिगम करना शुरू हुआ है। लोग कहते हैं ना कि जो काम ही नहीं करेगा उसे गलती ही नहीं होगी। तो सीखने का जो रूप है वो त्रुटियों के माध्यम से संकेत करता है कि त्रुटियाँ बताती हैं कि हम क्या कर रहे हैं, अधिगम के रास्ते पे आगे बढ़। रोज रोज त्रुटि होना तो विकारों में आएगा, लेकिन अगर गलती हो रही है और गलती दिख रही है तो इसका मतलब अब आप जानते हैं कि जब विकारों की मैं बात कर रही हूँ तो कोई बच्चा बार-बार गलत लिख दे रहा है तो ये एक विकार है। वो सुन के शब्दों में एक तरह के वर्णों को सही से नहीं देख पाता है, देख नहीं पाता है, बोल नहीं पाता है, तो उसके अवरोध जो हैं वो विकारों की वजह से होते हैं, वो अलग ही होता है, वो एक स्पेशल बात हो गई विकारों को लेके। लेकिन यहाँ पे जो त्रुटियाँ हैं, जब बच्चा त्रुटि कर रहा है और फिर आगे बढ़ के सीख जा रहा है तो संकेत दिखाती हैं अधिगम का। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ए, त्रुटियाँ सीखने का संकेतक है। चलिए सत्ताईसवां प्रश्न कि जिन शब्दों को हम सुनते और पढ़ते हैं और फिर उनकी पहचान करते हैं उन्हें क्या कहते हैं। अब देखिए, जिन शब्दों को हम सुनते हैं फिर क्या करते हैं, पढ़ते हैं और फिर उसकी पहचान करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं। <coughs> अब प्रश्न का ऑप्शन जो विकल्प है, उत्पादक शब्द संपदा, संदर्भ में शब्द, आंतरिक शब्द संपदा, ग्राह्य शब्द संपदा। अब यहाँ पे कहा गया जिनको हम सुनते हैं, तो सुनना मतलब आपने, मैंने बोला आपने ग्राह्य किया, पढ़ा आपने तो आपने लिया, ग्राह्य किया और फिर उनकी पहचान कर पाते हैं। तो क्या कर रहे हैं हम, ग्राहित कर रहे हैं, उसको हम ले रहे हैं। तो उत्पादक नहीं है बल्कि ये क्या हो रहे हैं, ग्रहण किए जा रहे हैं। तो आपकी ये क्या है, ग्राह्य शब्द संपदा है, जो पढ़ने सुनने से और आपके उसके पहचान करने के बाद आपके मन में आपके शब्दों की संपदा में जुड़ रहा है। तो ये क्या है, ग्राह्य, लिए गए, ग्रहण किए गए शब्द संपदा है। तो आपके सही उत्तर के विकल्प में हम सत्ताईसवें प्रश्न के डी को ले लेंगे, आपका डी का विकल्प सही है। अट्ठाईसवां प्रश्न है आपका, प्रश्न संख्या 28 कि निम्नलिखित में से कौन सा पठन शिक्षण का उद्देश्य नहीं है। पठन शिक्षण का कौन सा पठन, अब कौशल कितने होते हैं, चार। आपको पता है कि जब हम कौशलों की बात करते हैं, चार कौशल, और चारों कौशल में जब हम पठन को लाते हैं तो कौन-कौन से हैं, पठन है, वाचन है, श्रवण है और लेखन है। तो यहाँ पे पठन का पूछा गया है कि अब इसमें कौन सा उद्देश्य नहीं है। प्रश्न है कि इसमें कौन सा पठन का उद्देश्य नहीं है। पहला लिखा है कि पाठ्य सामग्री के मुख्य बिंदु को पाठक के पूर्व ज्ञान से जोड़ना। बी, शब्दों, वाक्यांशों, भाषाओं के नमूनों से अर्थ ग्रहण करना। सी, पाठ्य सामग्री को पढ़ते समय अर्थ ग्रहण करना।
पाठ्य सामग्री, शब्द और वाक्यांशों को डिकोड करना। आप जानते हैं जब यहाँ पे डिकोड करने की बात की जा रही है तो क्या ये भी उस शब्द के रूप से जुड़ेगी पठन के रूप में? तो आप जानते हैं जब डिकोडिंग की बात होती है तो धारा प्रवाह जो उपयोग करता होता है वो शब्दों को पढ़ सकता है और उसमें उसके वास्तविक संदेश को समझ नहीं सकते। हम क्या करते हैं डिकोडिंग करने में धारा प्रवाहिता होती है, तो वहां पे वो पठन के उद्देश्य में नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप जानते हैं, यहाँ पे जब हम बात करेंगे कौन सा नहीं होगा तो वो पाठ्य सामग्री, शब्द, वाक्यांशों को डिकोड करना, ये उसके उद्देश्य में नहीं आएगा। तो 28वें प्रश्न का सही उत्तर डी हो जाएगा। आते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न हमारा है कि जब विद्यार्थी पहली बार विद्यालय आते हैं उन्हें अपनी मातृभाषा की भरपूर समझ होती है। अध्यापक अंग्रेजी या किसी अन्य भाषा की कक्षा में शिक्षार्थियों की मातृभाषा का इस्तेमाल कैसे कर सकती है? बच्चा अपनी भाषा लेके आता है, ये सबको पता है और हम बहुभाषिता में इस बात को पढ़ते भी हैं। अब उसमें कैसे उसके मातृभाषा का प्रयोग अंग्रेजी की या अन्य कक्षाओं की भाषा में किया जाए, इसकी प्रश्न की बात पूछी गई है। अब देखिए पहला ऑप्शन क्या है कि अध्यापक कक्षा की सामान्य भाषा से पढ़ाना प्रारंभ करें, फिर विद्यार्थियों को अपनी भाषा का इस्तेमाल करने दें। अब दिक्कत इसी बात की है ना कि बच्चे को मातृभाषा में सहजता है, तो ये विकल्प बिल्कुल भी सही नहीं होगा, क्योंकि जब पहली बार विद्यालय बच्चा आया है तो उसको अगर आप सामान्य भाषा में पढ़ाएंगे तो बच्चा समझ नहीं पाएगा। तो ये प्रश्न का उत्तर सही बिल्कुल नहीं होगा। फिर है अध्यापक को सिर्फ अंग्रेजी या दूसरी भाषा का, अब जहाँ पे सिर्फ, केवल या नकारात्मक जो उत्तर के शब्द होते हैं वो कभी भी आपके सही विकल्प में नहीं आएंगे। तो ये तो विकल्प हो ही नहीं सकता, क्योंकि सिर्फ कहा गया, केवल कहा गया, और ये उत्तर नहीं होगा, क्योंकि हम एक ही भाषा का अगर प्रयोग कर दें तो जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति की संस्तुति है कि बच्चे को बहुभाषिकता से जोड़ा जाए, बहुभाषा बच्चों को ट्रांसलैंग्वेजिंग के थ्रू सिखाने की कोशिश और मातृभाषा से जोड़ के, तो ये तो गलत हो जाएगा, तो ये विकल्प नहीं है। फिर है अध्यापक बच्चों को उनकी इच्छा अनुसार भाषा का इस्तेमाल करने की अनुमति दे और वह स्वयं भी सामान्य भाषा बोल सकती हैं, क्योंकि बच्चा पहली बार स्कूल आया है, उसको सहज भी तो करना है कि वो अपनी मातृभाषा के द्वारा अपने भावों को, अपनी बातों को कह सके। तो हमारा सी वाला ऑप्शन तो सही है, लेकिन हम डी को पहले पढ़ेंगे फिर उस पर कहेंगे कि अध्यापक को वही भाषा बोलनी चाहिए जिसे अपने विद्यार्थियों को पढ़ाना है। बिल्कुल गलत। अगर ये है कि भाषा में शिक्षा को अध्यापक को वही पढ़, पढ़ाना जिसमें पढ़ाना वही बोलेगा, तो ये आपके बच्चे की मातृभाषा से जुड़ाव नहीं होगा। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा कि अध्यापक बच्चों को उनकी इच्छा अनुसार भाषा का इस्तेमाल करने की अनुमति दें और स्वयं भी सामान्य भाषा का मतलब बच्चे को सहज करने के लिए उस भाषा का प्रयोग कर सकते हैं। चलिए आखिरी प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 शास्त्रीय भाषाओं के अध्ययन की अनुशंसा किस रूप में करती है? अब देखिए यहाँ पे जब मैंने अभी इसके पहले नाम भी लिया था, आपके भारतीय राष्ट्र जो भाषा राष्ट्र नीति है, शिक्षा नीति है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उसकी बात की थी। अब प्रश्न भी पूछ लिया है कि शास्त्रीय भाषाओं के अध्ययन में पहला विकल्प दिया है कि विद्यालयी शिक्षा के मिडिल और माध्यमिक चरण के दौरान अतिरिक्त विकल्प के रूप में जो शास्त्रीय भाषाएं हैं, ठीक है ना, ये संस्कृत हो गया। फिर है त्रिभाषा सूत्र के अंतर्गत एक विकल्प के रूप में, सी विद्यालयी शिक्षा के बुनियादी चरण के दौरान अतिरिक्त विकल्प के रूप में, और डी है विद्यालयी शिक्षा के माध्यमिक चरण के दौरान एक अतिरिक्त विकल्प और ऐच्छिक विषय के रूप में लेके। अब जानते हैं आप कि जब हम त्रिभाषा सूत्र की बात किए थे तो वहां पे क्या थी, त्रिभा आपकी जब त्रिभाषा सूत्र की बात की गई थी तो पहली भाषा कौन सी थी, मातृभाषा या घर की भाषा। दूसरी भाषा Hindi जो भाषी राज्य थे उनकी या आधुनिक जो Hindi भाषा आपके संविधान में रखी गई है या फिर अंग्रेजी, और गैर Hindi राज्यों में Hindi के साथ उनकी अंग्रेजी। जब आगे बात की गई थी कि तीसरी भाषा कौन सी हो, तो Hindi भाषी तथा गैर Hindi भाषाओं में दोनों राज्यों में अंग्रेजी के साथ कोई भी शास्त्रीय अर्थात आधुनिक भारतीय भाषा की बात की गई थी। अब आपको ध्यान रखना था कि जब हमने त्रिभाषा सूत्र की बात की तो उसमें लचीला किया गया किसको, अपने 2020 में शास्त्रीय भाषाओं के संदर्भ में, तो वहां पे कहा गया कि जो लचीला रूप है त्रिभाषा का वो लागू किया जाए और माध्यमिक स्तर पर क्या किया जाए, शास्त्रीय जो आपके विषय हैं उसको शास्त्रीय भाषा को माध्यमिक स्तर पे लाया जाए और बच्चों को पढ़ाने का उसमें सिफारिश की गई है, क्योंकि वैकल्पिक भाषा के रूप में अनुशंसा करने की बात की गई थी। तो चूंकि विकल्प की बात की गई है तो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा कि यहाँ पे विकल्प के रूप में माध्यमिक और मिडिल के विद्यालयों में सम्मिलित करने का की बात की गई थी। तो ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में जो पहला वाला विकल्प है कि मिडिल या माध्यमिक स्तर पर अतिरिक्त विकल्प के रूप में शास्त्रीय भाषाओं को रखने की बात की गई थी। ये हमारे कुल प्रश्न थे तीस जो शिक्षण शास्त्र से संबंधित थे। और आपने देखा कि हमें मुख्य रूप से सिद्धांतों को, इस बार के एग्जाम में सिद्धांतकारों के बारे में, मनोवैज्ञानिकों के बारे में बहुत सी बातें नहीं थी, लेकिन सिद्धांत के जो मूल एस्पेक्ट हैं उनसे लेते हुए प्रश्न बनाए गए थे। तो आपको एन केन प्रकारेण ध्यान रखना है कि सिद्धांतों के थ्रू, उसके जरिए ही आपको प्रश्न को समझने की कोशिश करनी है। और हर बार कहती हूँ कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति पे जो 2020 की है उससे संबंधित प्रश्न भी आते हैं, आपकी भाषाओं से संबंधित प्रश्न आते हैं, तो आपको उनको भी तैयार रखना है।
तो पढ़ते रहिए और साथ ही संकल्पित होके एकमात्र विकल्प, वो विकल्प है कि आपको अध्यापक बनना है और आपके अध्यापक बनने के संकल्प को पूरा करता है Galaxy Teacher's Classes. और हमारा पूरा ये प्रयास है कि आप आन होने वाले अपने अगस्त के एग्जाम में अपने इस परीक्षा को उत्तीर्ण कर सकें। आपको करना क्या है, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए और जो सुझाव है उसको कमेंट बॉक्स में आके आप दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जहाँ पे अन्य जो आपके पेपर आ चुके हैं उनको हम हल कराएंगे और आपको तैयार करेंगे अगस्त की परीक्षा के लिए। तब तक बहुत बहुत धन्यवाद, आभार। पढ़ते रहिए और स्वस्थ रहिए।